Aaj ki Charchaa में आपका स्वागत है। जनाब ने एक दमदार और एक अच्छी परफॉर्मेंस इस बार दे दी। इस तरह से वो गिज़ा के बर्थडे पर थोड़ा सा अनमने और मुरझाए हुए और बड़े आराम से बोल रहे थे कि जजेस से comment आप सुन लेना, देख लेना, और मैं अभी यहाँ नहीं बता सकता। उससे लग रहा था कि शायद परफॉर्मेंस तो हुई है और इनको वोटिंग हुई है, वोटिंग की वजह से ये इन है, बाहर नहीं गए हैं। लेकिन देखने वाली बात यह है कि नंबर कितने मिले हैं। लेकिन नंबर इनको मिले हैं इस बार परफेक्ट थर्टी। फराह मैम जो कि अपने बेबाक कमेंट्स के लिए मशहूर हैं और ट्रांसपेरेंट रूप से पूरे तरीके से सामने ही कहती हैं कि जो उनको अच्छा लगता है, जो उनको अच्छा नहीं लगता, वो इस बार नहीं थी। और उनके उनके स्थान पर जो मर्जी सर आए हुए थे वो थे। बट इवन then अगर फराह भी होती तो शायद वो अच्छे ही comment देती। कि इस बार का जो परफॉर्मेंस था वो बेसिकली तिकड़ी परफॉर्मेंस था। इसमें निशांत भट्ट जो है वो उनके साथ में डांस कर रहे थे और ये जो परफॉर्मेंस था, ये जो कोरियोग्राफ किया गया था, ये बहुत ही अच्छा कोरियोग्राफ किया गया था। इसमें इसमें कोरियोग्राफर को पता नहीं क्यों ज़्यादा नंबर या ये कहिए कि ज़्यादा अप्रिसिएशन नहीं मिलता। जब ये डांस की तारीफ़ होती है तो आप बस सिर्फ स्टार की तारीफ़ कर देते हो, और जब ऐसा होता है कि डांस अच्छा नहीं होता तो आप कोरियोग्राफर को खींचना शुरू कर देते हो। ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि जहाज़ का कप्तान जो है ना, वो तो कप्तान ही होता है। ठीक है, वो अपने आर्टिस्ट के साथ में हार्ड वर्क करा रहा है और उसको वो बाहर निकाल कर लेकर आ रहा है। तो मेनली देखा जाए तो मेन पहली मेहनत तो जो होती है वो कोरियोग्राफर की होती है। And it is a mind plan also, क्योंकि सबसे पहले तो वो स्ट्रेटजी बनाता है कि किस तरीके से क्या करेगा और अपने कंटेस्टेंट से क्या निकलवा कर आएगा। तो यहाँ पर जो कंटेम्प्रेरी इन्होंने फर्स्ट टाइम अटैम्प्ट किया था तो वो बहुत अच्छा रहा इसमें। और इसमें एक बात और भी रही कि साहब जो कि जनाब जो कि वो अच्छी एक्टिंग के लिए मशहूर नहीं है, नॉर्मली उनको कॉन्स्टिपेटेड एक्टिंग कहते हैं, लेकिन इस बार जो उन्होंने एक्टिंग का जो अपना था वो बहुत अच्छा दिखाया। यानी इस कंटेम्प्रेरी में जो फेस एक्सप्रेशन जो है वो फेस एक्सप्रेशन बहुत ज़्यादा मायने रखते थे, तो वैसा उन्होंने परफॉर्मेंस दिया है। उन्होंने सही तरह से परफॉर्मेंस दिया और ये जिस तरह से एक उलझा हुआ आदमी, परेशान आदमी जो बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड है और अपने सवालों से जूझ रहा है, ऐसे फेस बनाकर इस तरीके का परफॉर्मेंस दिया है। तो कुल मिला के ये कि परफॉर्मेंस तो इनका हो गया है अच्छा। नोट करने वाली बात यह है कि इस बार मैडम इस परफॉर्मेंस में नहीं थी। पिछली बार फराह मैडम ने बड़ा बोल्डली comment किया था कि जब ये यहाँ पर बैठी होती हैं तो शायद जो है शोएब अच्छा परफॉर्मेंस नहीं करता है, और इसी वजह से वो जो परफॉर्मेंस होती है उसमें केमिस्ट्री नज़र नहीं आती और उसके अंदर ऐसा लगता है कि जैसे ये भाई बहन परफॉर्मेंस कर रहे हों। वैसे भी वो एक्ट जो था वो इस टाइप के था कि वो एक साइड डांस कर रहे हैं और वो दूसरी साइड डांस कर रहे हैं, जबकि बर्फ़ पे एक्ट था, पानी का एक्ट था, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा इस तरह की चीज़ें आ सकती थी जो केमिस्ट्री को दिखाती। हमें लगता है कि जिस तरह से वो सेट पे जाती हैं और उसके बाद रिहर्सल इन सब के टाइम पे भी जाती हैं, तो हो सकता है वहाँ अपनी डायरेक्शन इन इनपुट वहाँ पे देने की कोशिश करती हों, तो उसकी वजह से वो लोग उस केमिस्ट्री में नहीं आ पाते। और फिर दूसरा, madam के पास शाम को तो जाना ही जाना है, तो इस तरीके से शोएब भी उतना परफॉर्मेंस वहाँ पर फ्री माइंड से परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे हैं, तो उसकी वजह से भी हो सकता है ऐसा। और फिर देखिए ना, जब भी कोई अपने घर का होता है और आप इस तरह की परफॉर्मेंस में जाते हैं तो थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत तो फ़र्क पड़ता ही है। और फिर दूसरा कोई सामने होता है तो कोई ना कोई comment भी करता है, तो कुल मिला के ये कि परफॉर्मेंस अफेक्टेड होती है। तो जो कोरियोग्राफर एग्जैक्टली जो कराना चाहता है वो उतना अच्छे तरीके से नहीं आ पाता है। जो भी कहिए, लेकिन ये हुआ तो अच्छा ना, उसके ना रहने से कम से कम इनकी परफॉर्मेंस तो इम्प्रूव हुई है। और वैसे भी एक बार बताइए, रोज़ रोज़ सेट पे कौन जाता है? क्या यही एक सेलिब्रिटी है जिनकी वाइफ है? आप देखिए ना, विवेक की तो वाइफ जो है वो वो भी सेलिब्रिटी है और उसने इनसे ज़्यादा नाम कमाया है, वो तो कभी रोज़ रोज़ सेट पे नहीं आती। और बाकी के जो सेलिब्रिटी हैं उनके भी तो अच्छे रिलेशंस हैं। शमिता की तो फैमिली पूरी की पूरी फिल्म इंडस्ट्री में रही है, वो चाहे तो काजोल और क्या नाम है आपके अजय देवगन और ना जाने कितने लोगों को अपने साथ में लेकर आ सकती है, लेकिन ऐसा नहीं होता। यहाँ पर ऐसा लगता है कि ये जो झलक दिखला जा का जो मैनेजमेंट है ना, ये भी थोड़ा बायस्ड है। मतलब ये मुझे ख़ास तौर से कहना है कि बड़े गलत तरीके से इनको प्रोजेक्ट किया जा रहा है। ऐसा लगता है जैसे इमेज बिल्डिंग करने का काम कर रहे हैं ये। मतलब जनाब जो है ना, जो दिखाया जाता है हर बार राजा बेटा दिखाया दिखाया जाना, माँ को दिखाया जाना, बीवी को दिखाया जाना, ऐसा आप दूसरे के साथ में क्यों नहीं करते? अगर आप दूसरों के साथ करें तब तो हमें अच्छा लगता है कि हाँ भाई ये ठीक है। हर बार जब उनकी परफॉर्मेंस होती है तो वो एक ना एक उनके जो व्लॉग हैं, व्लॉग के कुछ सीन वहाँ पर चला दिए जाते हैं और सेलेक्टिव सीन होते हैं, कोई ऐसे तो है नहीं कि भी अपनी मर्ज़ी से चला दिए जाते हैं। तो यहाँ पे लगता है कि madam की बहुत ज़्यादा चल रही है और madam कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस करती है इन चीज़ों को, शायद इसीलिए वहाँ पर ज़्यादा जाती है। परफॉर्मेंस के दौरान भी madam को इतनी बार दिखाना, उनके एक्सप्रेशंस दिखाना, ये सब करना, ये सब अच्छा नहीं लगता। ऐसे लगता है कि जैसे किसी एक कंटेस्टेंट को आप ज़्यादा वेटेज दे रहे हैं और वो कंटेस्ट कंटेस्टेंट की इमेज बिल्डिंग करने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए, आपकी इमेज राजा बाबू की हो, किसी की भी हो, शिव है, बाकी है, क्या इन लोगों की इमेज ख़राब है क्या? संगीता है क्या, इनकी इमेज ख़राब है क्या? ये जो कॉमेडियन एक आए हुए हैं, उनकी पर्सनल लाइफ में इमेज ख़राब है क्या? अंजलि की इमेज ख़राब है क्या? अंजलि ने तो इतने एग्जाम्पल सेट किए हैं, उसके बाद में भी उसका तो ऐसा कुछ नहीं दिखाते आप, ना विवेक का दिखाते हैं, ना शिव का दिखाते हैं। तो ऐसा क्यों है? आप एक कंटेस्टेंट के साथ इतना बायस क्यों है? ऐसा लगता है कि आज की डेट में रियलिटी शो शायद रियलिटी शो नहीं रह गए और आगे रहेंगे भी नहीं। उसका रीज़न ये है कि इन रियलिटी शो में काफ़ी हद तक अब सोशल मीडिया के जो पार्टिसिपेंट्स हैं या कलाकार हैं या फिर ये कि व्लॉगर हैं या सोशल मीडिया पे जो बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, उनका इन्वॉल्वमेंट बढ़ने लगा है। तो उनके इन्वॉल्वमेंट बढ़ने से क्या उनकी व्यूअरशिप है अपनी, उस व्यूअरशिप से ये जितने रियलिटी शो हो रहे हैं वो अफेक्टेड हो रहे हैं। इसी की वजह से यहाँ पर इतने ट्रांसपेरेंट डिसीजन हो सकता है ना हो। इससे पहले भी हम बिग बॉस के एक सीज़न में अभी देख चुके हैं कि एलविश यादव और दूसरा फुकरे इंसान, ये दोनों का जो चल रहा था उसमें किसको जिता दिया गया, किस किसको नहीं जिताया गया, ये कंट्रोवर्सी वाला रहा। और बहुत लोगों का ये मानना था कि शायद उससे ज़्यादा डिज़र्विंग जो था वो फुकरे इंसान था, लेकिन जीत जो मिली वो एलविश को मिली। तो इस तरह से अब लगता है कि रियलिटी शो में जो सोशल मीडिया के जो स्टार हैं उनकी जो व्यूअरशिप है ये अपने आप में बहुत बड़ा रोल अदा कर रही है। यही वजह है कि आप यहाँ पर भी देख रहे हैं कि जनाब को इतनी ज़्यादा वेटेज दिखाए दिखा रहे हैं, इतनी ज़्यादा दे रहे हैं, जिसकी वजह से ये जो रिजल्ट्स हैं, रिजल्ट्स अफेक्टेड होंगे। हालांकि मैं ये भी कहना चाहूँगा कि जितने भी जजेस हैं वो बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंट हैं और वो उनका जो नंबर्स होते हैं वो सही हैं। लेकिन देखिए, आपने 50% का वेटेज रखा हुआ है व्यूअरशिप का कि जो लोग वोट करेंगे उससे आएगा और 50% आएगा जज के कमेंट से। तो फिर व्यूअरशिप से जो आएगा वोटिंग वो तो फिर एक तरह से इम्बैलेंस कर देगा ना चीज़ को। तो यहाँ पर ये जो परफॉर्मा है इस शो का, ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा ठीक नहीं है और शायद जजमेंट नहीं सही कर पाएगा, क्योंकि ये जो है एक डांस परफॉर्मेंस है, यहाँ कोई वोटिंग का ये नहीं है कि भाई किसके ज़्यादा वोट हैं, क्योंकि व्यूअरशिप के हिसाब से देखा जाए तो ये जो इन्फ्लुएंसर हैं इनके ज़्यादा वोट आते हैं, तो डेफिनेटली इनकी जो परफॉर्मेंस है वो परफॉर्मेंस पे ना आके इनकी व्लॉगिंग की वजह से आते हैं। तो यहाँ व्लॉगिंग का कंटेस्टेंट तो हो नहीं रहा है, तो इसलिए इनको चाहिए झलक दिखला जा वालों को एटलीस्ट इस चीज़ को इतना ज़्यादा फोकस ना करें, सबके साथ में ट्रांसपेरेंट रहें, सबको बराबर मौका दें, जिससे कि ये लोग अच्छी परफॉर्मेंस दे पाएँ। साथ साथ मेरी व्यूवर्स से भी अपील है कि जो अच्छी परफॉर्मेंस करे, ऐसा नहीं है कि हम जनाब के ख़िलाफ़ हैं या जनाब के अगेंस्ट हैं, आप उनको वोट कर सकते हैं जब उनकी परफॉर्मेंस अच्छी हो, और जब दूसरा कोई अच्छा परफॉर्मेंस देता है तो उसको भी वोट करें। तो जो अच्छा कंटेस्टेंट है, जो अच्छा प्लेयर है, वो ऊपर आना चाहिए। देखिए कितनी मेहनत करके ये लोग बाग आते हैं और किसी भी शो में एक बार मौका मिलता है, ऐसा नहीं है कि एक ही शो को आप दोबारा के दोबारा वहाँ पर आ जाएं। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप उस शो में उसकी जो परफॉर्मेंस है उसके बेसिस पे ही वोट दें। और वैसे भी मैडम ने तो वो सेट को तबेला बना के रख दिया है कि वहाँ बिरयानी चल रही है, ये चल रही है, वो चल रही है, और फिर वहाँ जाकर बैठ जाती हैं। इस तरह से थोड़ा ना होता है। आप किस तरह से शो को इन्फ्लुएंस करना चाह रहे हैं। अच्छा, रहती है बात बाकी जो कंटेस्टेंट है उनकी परफॉर्मेंस की, तो इस बार जो है अंजलि के परफॉर्मेंस को काफ़ी सराहा गया, उसको 28 स्कोर किया गया। संगीता की परफॉर्मेंस को उतना अच्छा नहीं माना गया, उसने 24 स्कोर किया। विवेक की परफॉर्मेंस भी थोड़ा सा डल रही, हालांकि उसमें सनम थे तिगड़ी के अंदर और सनम ने इतनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दी थी, रियली ऐसा लग रहा था सनम से आंखें नहीं हट रही थी, लेकिन उसके बाद में भी उनकी परफॉर्मेंस को 23 मार्क्स मिले। शिव ने भी अच्छा परफॉर्मेंस किया, उसने 27 स्कोर किया। तो इस तरीके से इस बार जो पांच परफॉर्मेंस हुई उसमें तो जनाब ने हाईएस्ट स्कोर किया और फर्स्ट टाइम इस सीज़न का उनको परफेक्ट थर्टी स्कोर मिला। एक ओपिनियन और मैं इंडिपेंडेंटली देना चाहूँगा, ये इन्होंने बहुत अच्छा स्कोर किया, लेकिन इस परफॉर्मेंस में भी उनका जो वेट है वो उनको कहीं ना कहीं रोक रहा था, हाँफ रहे थे। और दूसरा जो चेंज ओवर मूवमेंट होते हैं उसमें थोड़े से लेज़ी लग रहे थे। तो अगर वो थोड़ी सी अपनी फिटनेस की तरफ ध्यान दें तो हो सकता है उनकी परफॉर्मेंस और ज़्यादा अच्छी तरीके से निखर कर बाहर आएगी। तो इस पॉडकास्ट को यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अगले पॉडकास्ट में। ये पॉडकास्ट आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और शेयर कीजिए। खुश रहिए, अपने लोगों का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।